सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel market Yaatra में। दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं निफ्टी बैंकनिफ्टी कल 11 अप्रैल यानी कि मंगलवार को किस साइड मोमेंटम कर सकती है, कौन से लेवल पर हम प्रॉफिटेबल ट्रेड ले सकते हैं, उसके पीछे का लॉजिक क्या है, टारगेट इंटरेस्ट स्टॉप लॉस सब कुछ हम डिस्कस करेंगे। साथ में ऑप्शन चेन एनालिसिस भी करेंगे ताकि कल के लिए क्रूशियल लेवल हमको निफ्टी बैंकनिफ्टी के पता लग जाए। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं, वीडियो का एंड तक देखना ताकि काफी कुछ आपको नया सीखने को मिले। बैंक निफ्टी का दोस्तों मैंने चार्ट ओपन किया है, 15 मिनट का टाइम फ्रेम है जो कि इंट्राडे के लिए बेस्ट होता है। लास्ट टाइम दोस्तों हमने डिस्कस किया था अगर बैंक निफ्टी फ्लैट ओपन होती है, हल्की फुल्की गैप अप या गैप डाउन ओपन होती है तो 50 दिन का मूविंग एवरेज हमारा बाइंग जो एरिया है इसके नीचे आना शुरू होती है तो हम पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं। और बहुत सारे लोगों का डाउट था कि सर बिना प्रॉपर ब्रेकडाउन के आज हम पुट साइड क्यों गए, लॉजिक क्या था स्टडी का। तो मैंने आपको TELEGRAM पे भी बताया था, फिर से बता रहा हूं, जो आज की दूसरी कैंडल थी ना दोस्तों, इसने हमारे बाइंग एरिया को ऊपर वाले हिस्से को टेस्ट कर दिया था। देखिए रिकवरी क्या था इस कैंडल ने टच करते ही, और टेस्ट होने की वजह से फिर से जब ये नीचे आना शुरू हुई, 50 दिन की मूविंग एवरेज को ब्रेक किया, इसीलिए हम पुट साइड गए थे। प्लस पीसीआर डेटा नेगेटिव था। मैंने आपको बैंक निफ्टी का एक स्टडी भी दिया था पुट साइड का पेपर ट्रेड करने के लिए, जिसमें हमको बहुत अच्छे पॉइंट मिले, अच्छा खासा प्रॉफिट देखने को मिला। खैर वो तो पेपर ट्रेड करने के लिए थे, लेकिन हमारी एनालिसिस देखिए दोस्तों कितना अच्छा जा रही है, हम सही दिशा में जा रहे हैं। जिन लोगों को दोस्तों इस बाइंग और सेलिंग एरिया से आ, कुछ सीखने को मिल रहा है कमेंट करके जरूर बताएं, इससे मेरा हौसला बढ़ता है। देखिए बाइंग और सेलिंग एरिया, ये बाइंग और सेलिंग एरिया हम सारे मार्केट में एक दिन पहले लगा देते हैं, और अगर आप ध्यान से देखोगे तो कितना अच्छे से रेस्पेक्ट करते हैं मार्केट को ये। तो इससे I hope आप सभी को कुछ ना कुछ नया सीखने को मिल रहा होगा। प्लस एक बात और बता देता हूं आपको, जिस जिसको याद है दोस्तों कमेंट करके जरूर बताना मुझे। मैंने आपको एक चीज बोली थी कल की वीडियो में भी और परसों की वीडियो में भी कि अगर बैंक निफ्टी 40,800 के नीचे क्लोजिंग दे देती है या फिर आना शुरू करती है तो हमको एक डाउनफॉल भी देखने को मिल सकता है। बहुत बड़ा डाउनफॉल दोस्तों मैं नहीं बोल रहा हूं, लेकिन एक डाउनफॉल देखने को मिल सकता है। और आज बैंक निफ्टी 40,800 के नीचे सरक गई थी, लेकिन क्लोजिंग थोड़ा सा ऊपर आई है, ठीक है। तो निफ्टी का भी मैंने कल की वीडियो में एक लेवल बताया था, शायद 17,600 का लेवल मैंने बताया था, एग्जैक्ट मुझे याद नहीं है। और इंडिया विक्स भी दोस्तों काफ़ी कूल हो गई है, और आपने पिछली बार झटका देख ही लिया होगा इंडिया विक्स जब कूल हुई थी, तो मैंने लॉजिक के साथ यहाँ पे इस पॉइंट पे मैंने आपको बताया था कि मार्केट में एक डाउनफॉल आ सकता है बड़े वाला। उस टाइम पे मैंने बड़े वाला बोला था, लॉजिक आपको बिल्कुल क्लियर समझाया था। बहुत सारे लोग उस टाइम पे बुलिश थे कि ब्रेकआउट आएगा इस चैनल का, लेकिन मैं आपको प्रॉपर एक लॉजिक के साथ बताया था कि मार्केट में डाउनफॉल आ सकता है और झटका आप देख ही सकते हो। अब देखिए, अब सीखने वाली बात दोस्तों इसमें क्या है, अगर आप ध्यान से देखोगे ना, जब जब मार्केट टॉप से नीचे आना शुरू होती है तो बड़ी स्पीड से नीचे आ जाती है, और अब फिर से उसी लेवल पर इसी प्रकार की कैंडल बनी है जैसे आप पिछले बार देख रहे होगे। तो हम एक डाउनफॉल प्रिडिक्ट कर सकते हैं, मतलब आ सकता है, लेकिन इतना बड़ा नहीं सोच रहे हैं कि इतना बड़ा डाउनफॉल आएगा, क्योंकि इसमें दोस्तों बहुत सारे न्यूज़ फैक्टर थे, बहुत सारी चीज़ें थी, अब की बार वो नहीं है। और यहाँ पे आपको एक सपोर्ट भी दिख रहा होगा जहां से डब्ल्यू पैटर्न का ब्रेकआउट आया था। तो अगर डाउनफॉल आता भी है तो हम यहीं तक प्रिडिक्ट करेंगे, और फिर जिस टाइम पे मार्केट में ये डाउनफॉल आएगा और जो इंडिया विक्स है वो थोड़ी सी अपसाइड हो जाएगी तो फिर उस हिसाब से हम प्लानिंग करेंगे। लेकिन फिलहाल हम इंट्राडे में कैसे मार्केट को अप्रोच कर सकते हैं कल वो डिस्कस कर लेते हैं। देखिए बैंक निफ़्टी की दोस्तों क्लोजिंग आई है चालीस हज़ार आठ सौ चौंतीस पे, ठीक है। अगर बैंक निफ़्टी कल फ्लैट ओपन होती है तो हमको एक अच्छा ट्रेड मिल सकता है। गैप अप गैप डाउन में बैंक निफ़्टी कल उलझा सकती है, लेकिन अगर फ्लैट ओपन होती है 100 पॉइंट के अंदर अंदर अगर ओपन होती है कल तो हमको एक अच्छा ट्रेड मिल सकता है। यानी कि फ्लैट ओपन हुई 800 के नीचे आना शुरू होती है, हल्का सा अगर प्राइस एक्शन बनता है तो साठ सत्तर पॉइंट का हमारा स्टॉप लॉस रहेगा और 200-300 बैंक निफ़्टी डाउन साइड आ सकती है। चालीस हज़ार पाँच सौ एक राउंड लेवल है, ये मैंने लाइन लगा दी है और 200 दिन का मूविंग एवरेज है, इसको टेस्ट करने बैंक निफ़्टी आ सकती है। तो ये हमको पुट साइड का एक अच्छा ट्रेड देखने को मिल सकता है, लेकिन उसके लिए दोस्तों थोड़ा सा वेट करना। जो सेफ ट्रेडर है वो वेट किस चीज़ का करना, फ्लैट ओपन हो या तो यहाँ पे समय बिता के ब्रेक डाउन दे, या फिर दोस्तों अगर डायरेक्ट ब्रेक डाउन आता है तो थोड़ा सा वेट करना रीटेस्ट करने का, तो फिर हम थोड़े से और ज़्यादा कंफर्म हो जाएंगे। आज जो दोस्तों हमारा बाइंग एरिया था इसने दो बार काम किया, अगर आप देख सकते हो तो पहली बार टच करते ही सुबह सुबह ऊपर वाले हिस्से ने, फिर दूसरी बार डाउन बिल्कुल बॉटम में जब इसके नीचे आया बाइंग एरिया के तो मार्केट ने एक रिकवरी दिखाई थी। तो ये जोन अब टेस्ट हो चुका है और अब ये रीटेस्ट का काम करेगा अगर इसके नीचे बैंक निफ़्टी खुलती है तो, ठीक है। इस चीज़ को याद रखना, ये अब एक रीटेस्ट का काम करेगा जो कि एग्जैक्ट लेवल चालीस हज़ार नौ सौ का है, यानी कि खुली इसको रीटेस्ट किया और फिर नीचे आ सकती है। I hope आपको समझ में आया होगा दोस्तों मैं क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूं, कुछ सीखने को भी मिला होगा आपको। गैप अप ओपन होती है तो क्या करेंगे दोस्तों, देखिए पहले मैं आपको एक चीज बताता हूं, कॉल साइड कब जाना है फ्लैट ओपन होने में। देखिए कॉल साइड जाने के लिए हमको थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा इकतालीस हजार के लेवल का, क्योंकि राउंड लेवल है और इस पे ना बहुत ज़्यादा कॉल राइटिंग हुई है। मैं आपको ऑप्शन चैन में सिखाऊं, दिखाऊंगा कि क्या, क्यों मैं इसको बोल रहा हूं कि इंपॉर्टेंट लेवल है। एक तो राउंड लेवल है, प्लस यहाँ पे बहुत सारे लोगों का ना इस लेवल के ऊपर स्टॉप लॉस रहेगा, ठीक है, जिन्होंने कॉल राइट किया है और बहुत ज़्यादा लोगों ने कॉल राइट किया पुट राइट के मुकाबले। तो फ्लैट ओपन हुई, इकतालीस हज़ार के ऊपर निकली, हल्का सा अगर प्राइस एक्शन बनाती है तो फिर हम पचास साठ पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के इकतालीस हज़ार दो सौ तीन सौ यानी कि ये एक रेजिस्टेंस है, यहाँ तक के टारगेट के लिए हम कॉल साइड भी प्लानिंग कर सकते हैं। लेकिन अगर दोस्तों bank Nifty gap up open होती है तो क्या करेंगे, मान लीजिए गैप अप ओपन होती है इकतालीस हज़ार के ऊपर इस किसी रेंज में, तो दोस्तों वेट करना है हमको, नोटिस वाली हम स्ट्रेटजी अप्लाई कर सकते हैं। अगर पहली कैंडल पॉजिटिव बन जाती है और फिर उसका हाई ब्रेक होकर प्राइस एक्शन बनता है, उसके ऊपर क्लोजिंग आ जाती है दूसरी पंद्रह मिनट की कैंडल की, चाहे वो तीसरी कैंडल की आए चाहे वो पांचवी कैंडल की आए, तो दिन का लो स्टॉप लॉस डाल के और ये लेवल ब्रेक होते हैं हम कॉल साइड प्लानिंग कर सकते हैं, यानी कि दिन का हाई ब्रेक होते हैं हम कॉल साइड प्लानिंग कर सकते हैं दो सौ तीन सौ पॉइंट के मूव के लिए, ठीक है। अगर डायरेक्टली सेलिंग एरिया में ओपन होती है, यानी कि बहुत बड़ा गैप ओपन हो जाती है 400-500 पॉइंट का, तो हम एक प्रॉफिट बुकिंग प्लान कर सकते हैं। एक नेगेटिव कैंडल बनते ही दिन का हाई स्टॉप लॉस डालेंगे, उसका लो ब्रेक होते ही जहां पे आज क्लोजिंग आई है यहां तक हम पुट साइड भी प्लानिंग कर सकते हैं, लेकिन बहुत बड़े गैप अप ओपनिंग में, ठीक है। वरना दोस्तों मैं थोड़ा सा डाउनफॉल प्रिडिक्ट कर रहा हूं और लॉजिक के साथ कर रहा हूं, ये नहीं है कि मैं तुक्का मार रहा हूं, मैं हर बार आपको सिखाने की कोशिश करता हूं, मैं आपको कॉल टिप्स नहीं दे रहा हूं, सब एजुकेशन पर्पज के लिए और सिखाने की कोशिश करता हूं। लॉजिक मैंने आपको बता दिया है। इंडिया विक्स भी काफ़ी कूल हो गई है और आप देख रहे हो प्रीमियम बहुत बहुत सस्ते मिलते हैं, प्लस चालीस हज़ार आठ सौ के नीचे भी आज मार्केट खिसक गई थी, तो कल भी खिसकती है तो हमको थोड़े से और पॉइंट मिल सकते हैं डाउन साइड, ठीक है। तो लॉजिक के साथ मैंने आपको बताया। अब बात करते हैं गैप डाउन में क्या करेंगे। बैंक निफ़्टी अगर बहुत बड़ा गैप डाउन ओपन हो जाती है तो ध्यान से सुनिएगा, चालीस हज़ार पाँच सौ एक राउंड लेवल है, बाइंग एरिया भी है। यहाँ पे अगर डायरेक्टली गैप डाउन ओपन बड़ा ओपन होती है तो हम एक पॉजिटिव कैंडल बनते ही रिकवरी प्लान कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे 200 दिन का मूविंग एवरेज है। कैसे करेंगे? पॉजिटिव कैंडल बनी, पंद्रह मिनट की कैंडल है, दूसरी तीसरी चौथी कोई भी कैंडल अगर दिन के हाई को ब्रेक करके रीटेस्ट करती है तो दिन का लो स्टॉप लॉस डाल के जहां पे आज क्लोजिंग आई है यहां तक के लिए हम टारगेट प्लान कर सकते हैं कॉल साइड, ठीक है। और अगर पहली ही कैंडल नेगेटिव बन गई और चालीस हज़ार पाँच सौ का लेवल नीचे ब्रेक होना शुरू हो गया तो फिर हम दिन का हाई स्टॉप लॉस डाल के पुट साइड भी प्लानिंग कर सकते हैं 200-300 पॉइंट के टारगेट के लिए। इसके बीच में कहीं ओपन होती है तो वेट करेंगे, कब यहाँ पे डाउन साइड आए पाँच सौ चालीस हज़ार पाँच सौ के आसपास आके कोई सपोर्ट क्रिएट करे तो दोपहर बाद हम रिकवरी प्लान करेंगे, या फिर अपसाइड जाए और जो हमारा रीटेस्ट लेवल है इसको मैं लाल कर देता हूं दोस्तों, यहाँ पे कोई नेगेटिव कैंडल बनाए तो उस कैंडल का हाई स्टॉप लॉस डाल के हम दोपहर बाद डाउन साइड प्लानिंग कर सकते हैं, यानी कि हमको दोनों साइड भी मौके मिल सकते हैं। ये अब एक रेजिस्टेंस का काम करेगा, इसलिए मैं इसको रेड कर देता हूं, क्योंकि अब ये आपको अगर इसके नीचे मार्केट खुलती है तो फिर ये एक रीटेस्ट का काम करेगा। तो बैंक निफ़्टी के दोस्तों हर सिनेरियो मैंने आपको बता दिया, लेकिन मैं आपको एक चीज़ पर्सनली मैं जो सोच रहा हूँ वो बता देता हूँ। कल अगर दोस्तों बैंक निफ़्टी फ्लैट ओपन होते हैं तो हमको अच्छे टारगेट मिल सकते हैं, मतलब ट्रेड मिल सकता है। अगर बैंक निफ़्टी गैप अप या गैप डाउन ओपन होती है तो हम थोड़ा सा फंसा सकती है, मार्केट ट्रैप कर सकती है, स्टॉप लॉस हंटिंग हो सकती है। और इसके बीच में तो दोस्तों अगर ओपन होती है तो फिर यही जो मैंने कल बताया था इस जोन के अंदर फंस के रह सकती है। आज भी बहुत देर तक अगर आप देखोगे इसी जोन के अंदर फंस के रही थी बैंक निफ़्टी। तो I hope आपको समझ में आया होगा मैं आपको क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ। बाकी मैं आपको पीसीआर डाटा टेलीग्राम पे अपडेट दे दूंगा, आप टेलीग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हो, फ्री ऑफ कॉस्ट चैनल है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको ओरिजिनल चैनल का लिंक मिल जाएगा, नहीं तो मैं कमेंट में पिन कर दूंगा, मैं आपको दिखा भी देता हूँ। और सुबह का व्यू देखिए दोस्तों, हमने क्या बोला था, अभी का डाटा साइडवेज बना हुआ था, लेकिन आज मार्केट अगर ओपन होकर समय ओपनिंग प्राइस के आसपास बिता देती है तो अच्छा मोमेंटम अपसाइड मिल सकता है, लेकिन बिताया नहीं दोस्तों, मार्केट डाउन साइड ही आती चली गई। और ये मैं हर बार आपको समझाने की कोशिश करता हूं कि दो ही साइन होते हैं, अगर मार्केट रेजिस्टेंस के पास समय बिता रही है तो हमको अपसाइड मोमेंटम मिलने के चांस ज़्यादा होते हैं, इस वजह से मैंने आपको एक चीज़ ये भी बोली थी, ठीक है। फिर मैंने आपको ये जो बाइंग सेलिंग एरिया लगाता हूँ निफ्टी बैंकनिफ्टी में, ये मैं आपको टेलीग्राम पे भी सुबह सुबह जो भी बनते हैं अपडेट कर देता हूँ, आप जाके चेक कर सकते हो। और ये हमारी दोस्तों आज की स्टडी थी पुट साइड की। खैर ये पेपर ट्रेड करने के लिए थी, टारगेट भी हिट हुआ इसमें, और आपको यकीन नहीं होगा दोस्तों 160 का स्टॉप लॉस था। एक बार तो इसने हमको 60-70 पॉइंट दिए, फिर ये बिल्कुल 161 पे आई, स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ, 161 के आसपास आई और फिर से टारगेट हिट किया। <laughs> तो मैं खैर इतनी देर तक तो कौन रुकता, लेकिन एक भाई ने मुझे स्क्रीनशॉट भेजा, उसने पेपर ट्रेड की हुई थी, भाई साहब रुका हुआ था। <laughs> और भी पता नहीं कौन कौन होंगे भाई, लेकिन हमारी एनालिसिस सही लाइन में जा रही है। और दोस्तों आप कमेंट करके ना जरूर बताया करो, क्योंकि इससे मेरा हौसला बढ़ता है अगर आपको समझ में आती है एनालिसिस और आपसे इसको कुछ फायदा हो रहा है तो ठीक है। बड़ी मेहनत से भाई वीडियो बनाते हैं, चाहे मैं कहीं बाहर हूँ, चाहे मैं बिजी हूँ, चाहे बीमार हूँ, फिर भी मैं आपके लिए वीडियो लेकर आता हूँ। ये दोस्तों TELEGRAM का चैनल, ओरिजिनल चैनल का लिंक आपको कमेंट में पिन कर दूंगा, नहीं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। देखिए ध्यान से सुनिएगा, इस लोगों से, इस नाम से बहुत सारे फ्रॉड चैनल बने हुए हैं और इस हमसे ज़्यादा सब्सक्राइबर भी हैं उनके, क्योंकि वो बोट सब्सक्राइबर हैं, फेक सब्सक्राइबर हैं, लेकिन उनकी पोस्ट पर इतने व्यूज नहीं मिलेंगे, अट्ठाईस हज़ार, तीस हज़ार, पचास हज़ार। अगर आप हमारे TELEGRAM की चैनल की पोस्ट पर व्यूज़ देखोगे तो आप देखिए पचास हज़ार, साठ हज़ार, चालीस हज़ार, सैंतालीस हज़ार ऐसे व्यूज़ मिलेंगे, क्योंकि मेंबर एक्टिव हैं। उन लोगों के आपको इतने व्यू नहीं मिलेंगे क्योंकि वो फेक सब्सक्राइबर हैं, बोट सब्सक्राइबर है। तो प्लीज़ दोस्तों मेरे नाम से किसी को पैसे ना दें। आप मेरी थोड़ी सी हेल्प करना चाहते हो तो आप यहाँ इन, इन लिंक से मेरा डीमेट अकाउंट ओपन करके मुझे यूज़र आईडी भेज दीजिए, आपको मैं ज़रूर उसका कुछ ना कुछ बेनिफिट ज़रूर दूंगा, ठीक है। तो दोस्तों आपसे हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है, मुझे कल भी एक बंदे ने कमेंट किया था कि मेरे से सात हज़ार रुपये ले लिए। भाई हर वीडियो में समझाता हूँ, एक मिनट स्पेशल आपके लिए इस बात के लिए ख़त्म कर देता हूँ ताकि मैं आपको यह समझा सकूँ कि मेरे नाम से किसी को पैसे ना दे कॉल टिप्स के लिए। मेरा कोई पेड ग्रुप नहीं है, मेरा कोई व्हाट्सअप ग्रुप नहीं है, मेरा कोई मैं कहीं कॉलिंग नंबर नहीं है, मैं किसी से कॉल पे बात नहीं करता हूँ कि आइए आप मेरा ये ज्वाइन कर लीजिए, वो ज्वाइन कर लीजिए, ना ही मैं कॉल टिप्स एडवाइस देता हूँ। प्लीज़ मेरे नाम से किसी को कॉल टिप्स के लिए पैसे ना दें। कोर्स के रिगार्डिंग आपको इसी चैनल पर जानकारी मिलती है तो आप ओरिजिनल चैनल को ही ज्वाइन करें, ठीक है दोस्तों। चलिए निफ्टी का देख लेते हैं भाई एनालिसिस। निफ्टी में किस किस को याद है दोस्तों, मैंने आपको बोला था कि मार्केट निफ्टी फंसा सकती है क्योंकि निफ्टी 50 पॉइंट के अंदर घूम सकती है, ये मैंने आपको कल बोला था। ये डॉट डॉट वाली लाइन मैंने आपको, अगर आप देखोगे तो इसी के आसपास निफ्टी ने रेजिस्टेंस फेस किया है और फिर नीचे आ गई, यानी कि टोटली 50 पॉइंट के अंदर ही घूमती रही। अब देखिए निफ्टी में अब एक अच्छा ट्रेड मिल सकता है हमको, क्यों? क्योंकि निफ्टी की क्लोजिंग अच्छी आई है 200 दिन की मूविंग एवरेज के पास, सत्रह हज़ार पाँच सौ साठ के आसपास आपको एक बाइंग एरिया यानी कि एक सपोर्ट लेवल दिख रहा होगा। तो अगर फ्लैट ओपन होती है और 17,600 के नीचे आना शुरू करती है, यानी कि आज का जो लो और 50 दिन की मूविंग एवरेज है इसको ब्रेक करना शुरू करती है, तो 70-80 पॉइंट हमको डाउन साइड देखने को मिल सकते हैं। निफ्टी बीस तीस पंद्रह बीस पॉइंट का स्टॉप लॉस रहेगा और वन इस टू हमारा टारगेट हो जाएगा। हम पुट साइड भी प्लानिंग कर सकते हैं। जो मेजर बाइंग एरिया है दोस्तों निफ्टी में वो 17,500 से लेकर 17,500 के बीच में है। अगर डायरेक्टली गैप डाउन ओपन होती है निफ्टी डायरेक्टली इस जोन में तो एक पॉजिटिव कैंडल बनती है, रिकवरी आ सकती है। दिन का हाई ब्रेक होते ही 15 मिनट की कैंडल को हम दोनों साइड से मार्क करेंगे पहली, और जब दिन का हाई ब्रेक हो गया रिटेस्ट होगा तो दिन का लो स्टॉप लॉस डाल के जहां पे आज क्लोजिंग आई है यहाँ के टारगेट के लिए हम कॉल साइड प्लानिंग कर सकते हैं। और अगर दोस्तों बहुत बड़ा गैप डाउन ओपन होती है और 500 का लेवल ब्रेक हो जाता है तो फिर तो भाई चार सौ का लेवल भी हमको सत्रह हज़ार चार सौ का लेवल भी देखने को मिल सकता है। दिन का हाई स्टॉप लॉस डाल के यहाँ तक के टारगेट के लिए हम पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए गैप डाउन ओपन होने के बाद नेगेटिव कैंडल बना के और सत्रह हज़ार पाँच सौ का लेवल कटना चाहिए, ठीक है, वरना ये एक बाइंग एरिया है, एक बार तो जरूर हाई चांस है काम करने के। अगर दोस्तों गैप अप ओपन होती है तो क्या करेंगे, और फ्लैट ओपन होती है तो कॉल साइड हम कब जाने की सोच सकते हैं। देखिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस सत्रह हज़ार छः सौ अस्सी के आसपास है, फ्लैट ओपन होती है इसके ऊपर निकलते तो नेक्स्ट रेजिस्टेंस सत्रह हज़ार सात सौ साठ सात सौ सत्तर के आसपास है। तो फ्लैट ओपन हुई, अगर सत्रह हज़ार छः सौ सत्तर अस्सी के ऊपर निकल के रिटेस्ट करती है, अपने आप को प्राइस एक्शन बनाती है, तो बीस तीस पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के अस्सी नब्बे पॉइंट के टारगेट के लिए हम कॉल साइड प्लानिंग कर सकते हैं। बहुत बड़ा गैप ओपन हो जाती है इस जोन में तो डाउन साइड आ सकती है, प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, एक नेगेटिव कैंडल बनते ही हाई स्टॉप लॉस डाल के हम पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं, जहां पे आज क्लोजिंग आई है यहां तक के टारगेट के लिए। लेकिन निफ्टी अभी भी दोस्तों फंसी हुई है, पुट साइड हमको एक ट्रेड मिल सकता है क्योंकि ये इतना स्पेस बचा है निफ्टी में पुट साइड का। अगर अप साइड देखोगे तो पहले इस लेवल को ब्रेक करना पड़ेगा और फिर थोड़ा सा स्पेस है। सौ या डेढ़ सौ पॉइंट के टारगेट निफ्टी में मिलने मुश्किल लग रहे हैं क्योंकि हर अस्सी नब्बे पॉइंट पे निफ्टी में बाइंग सेलिंग एरिया बने हुए हैं। तो सभी लेवल दोस्तों मैंने आपको बता दिए, हर तरीके का सिनेरियो समझा दिया, गैप अप में क्या करेंगे, गैप डाउन में क्या करेंगे। ऑप्शन चेन देख लेते हैं निफ्टी की, अब थोड़ा सा और क्लियर हो जाएगा। देखिए सत्रह हज़ार छः सौ का लेवल पे कॉल राइटिंग यानी मंदी वाले देखिए कितने बैठे हैं और तेजी वाले कितने बैठे हैं। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो तेजी वाले बहुत ज़्यादा हैं मंदी वालों से, ठीक है, इंट्राडे में भी और पोजिशनली भी। इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस सत्रह हज़ार सात सौ का है। अगर गैप अप ओपन होती है इस किसी रेंज में तो मार्केट डाउन साइड आ सकती है वापस से 600 तक, और अगर 600 का लेवल ब्रेक होना शुरू होता है तो फिर ये लोग ट्रैप हो जाएंगे भाई, और फिर हमको एक 100 पॉइंट और नीचे खिसकती हुई दिख सकती है। इंपॉर्टेंट सपोर्ट 17,500 का है, और 17,500 पे अगर निफ्टी गैप डाउन ओपन होती है या फिर फ्लैट ओपन होके आती है तो यहाँ से फिर रिकवरी भी कर सकती है। तो इस चीज़ को दोस्तों याद रखेगा। लेकिन हमारी वो बात भी याद रखना डाउनफॉल वाली, क्योंकि इंडिया विक्स काफ़ी कूल चल रही है। बहुत सारे लोग बोल रहे थे कई दिन से, सर इंडिया विक्स कूल है, कब आएगा डाउनफॉल, कब आएगा डाउनफॉल। और मैंने उनको बोला था कि भाई कोई साइन दिखने दीजिए चार्ट पे, इंडिया विक्स डाउन है इसका मतलब ये नहीं कि हंड्रेड परसेंट गिरेगी और बहुत ज़्यादा गिर जाएगी, ऐसा नहीं होता है। साइन दिखने दीजिए चार्ट पे तभी हम सोचेंगे। तो आज थोड़ा सा साइन दिखा है, कल और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। चलिए बैंक निफ्टी का देख लेते हैं भाई, बैंक निफ्टी का क्या लेवल है। अरे भाई क्या हो गया, अरे नेटवर्क चला गया क्या भाई, पता नहीं क्या हो गया, आ गया शायद, नहीं भाई नेटवर्क चला गया। चलो बैंक निफ्टी का दोस्तों मैं अपडेट कर दूंगा आपको TELEGRAM पे कल मार्केट जब खुलेगी। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक था। कैसा लगा आपको वीडियो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। अगर अच्छा लगा तो लाइक और शेयर ज़रूर कर देना ताकि ज़रूरतमंद लोगों तक ये वीडियो आसानी से पहुंच जाए। और नए आए हो इस चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में घंटी के निशान को जरूर दबाना ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचता रहे। अपना कीमती समय निकाल के वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे दोस्तों आपका दिन शुभ रहे। मिलते हैं दोस्तों कल एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय माता दी, जय हिंद।